हाय फ्रेंड्स, कैसे हो? Welcome है आपका nishu's zaika में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आम की बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी लौंजी या khatmithi. तो इस तरीके से हम आम को अच्छे से धोकर और छील लेंगे और फिर हम इसमें कट लगाएंगे और इसका गुठली निकाल लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हो। सभी आम को काट कर तैयार कर लें और उसका अंदर का जो उसमें एक पतला सा लेयर होता है उसे भी ज़रूर निकालें। ये देखिए, आप देख सकते हैं। और सभी आम को काट कर तैयार कर लेंगे। फिर हम गैस जलाएंगे और उस पर चढ़ाएंगे पैन और उसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसे गरम कर लें। फिर हम डालेंगे दो से तीन लाल मिर्च, दो तेज पत्ते और एक चम्मच पंचफोरन मसाला और फिर इसे थोड़ा सा भूनने और फिर हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक। ये इसे डालने से बहुत ही टेस्टी khatmithi बनती है। और फिर हम यहाँ पे डाल देंगे आम इस तरीके से और अब इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम आ, कुछ देर के लिए ऐसे ही ढककर पकाएंगे। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार एक चम्मच नमक डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हो। और इसे अच्छे से मिक्स कर लें और पाँच मिनट के लिए पकने दें मीडियम फ्लेम पे, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पे आप जितना आम ले रहे हैं उस हिसाब से चीनी डालें। तो मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम चीनी डाली हूँ। यहाँ पे आप इसे गुड़ में भी बना सकते हैं। और अब हम इसे फिर से चीनी घुलने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चीनी इसमें घुल चुकी है। और अब हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे पानी। अगर आप थोड़ा सा इसकी कंसिस्टेंसी पतला करना चाहते हैं तो इसमें आधा ग्लास पानी डालें और इसे आप पाँच से सात मिनट के लिए कुक कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी aam ki khatti mithi launji या खटमिठियाँ बनकर तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म या ठंडा करके पूरी के साथ, पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट जरूर कीजिएगा। पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye friends.